कार्तिक कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी को धनत्रयोदशी, धनतेरस, धन्वंतरी जयंती आदि के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान धन्वंतरि का प्रादुर्भाव हुआ था, इसलिए इसे धनत्रयोदशी कहा जाता है। इसी दिन से पाँच दिनों तक चलने वाला यम पंचक भी प्रारंभ हो जाता है। धन्वंतरि जयंती, नरक चतुर्दशी, दीपावली, गोवर्धन पूजा एवं यम द्वितीया, ये पांच त्योहार क्रम से पाँच दिन पड़ते हैं। इन्हीं को यम पंचक कहा जाता है। आज की इस वीडियो में आप धनत्रयोदशी के विषय में जानेंगे, इस दिन क्या कार्य करने चाहिए, क्या नहीं करने चाहिए, रोग व्याधि पीड़ा से निवृत्ति, अकाल मृत्यु का नाश तथा धन धान्य की वृद्धि के लिए इस दिन किए जाने वाले विविध उपायों के बारे में भी आप जानेंगे। चैनल पर यदि आप नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। वीडियो को लाइक करके कमेंट में लक्ष्मी मैया का जयकारा अवश्य लगाइएगा। आइए इस वीडियो का शुभारंभ करते हैं। धनतेरस के दिन भगवान धन्वंतरि की पूजा करनी चाहिए। यदि आप या आपके घर में कोई किसी असाध्य रोग से पीड़ित है तो उसे इस दिन धन्वंतरि भगवान की पूजा करनी चाहिए। कलश स्थापित करके उस कलश में समस्त नदियों, समुद्रों, विष्णुवादि देवताओं का आवाहन करके कलश के पूर्ण पात्र पर रखे हुए नारियल में भगवान धन्वंतरि का आवाहन करके विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। पूजा के बाद उस कलश के जल से उस रोगी व्यक्ति का प्रोक्षण करना चाहिए। उस जल को घर में छिड़कना चाहिए। इससे रोग, शोक, भय के साथ साथ घर में व्याप्त नकारात्मक ऊर्जा भी नष्ट हो जाती है। इस दिन सायंकाल अपमृत्यु के नाश के लिए अर्थात अकाल मृत्यु के शमन के लिए सायंकाल घर से बाहर चार बत्तियों का दीपक जलाना चाहिए। इस दिन से यम पंचक का प्रारंभ होता है, इसलिए आज से प्रारंभ करके पाँच दिनों तक दीपदान अवश्य करना चाहिए। इसी दिन भगवती कामेश्वरी की जयंती भी मनाई जाती है। सायंकाल भगवती लक्ष्मी की आराधना करने से समस्त बाधाओं का शमन होता है तथा भगवती लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। परंपरा और मान्यता यह है कि इस दिन लोग कुछ नवीन चीज़ें अवश्य खरीदते हैं। बर्तन, सोना, चांदी, आभूषण आदि आप अपनी परंपराओं के अनुसार यह कार्य कर सकते हैं। भगवती महालक्ष्मी को चंचला कहा गया है, अर्थात बहुत ज़्यादा दिन वह कहीं टिकती नहीं है। साथ ही साथ हमारे घर में जो लक्ष्मी आवें वह वृद्धि कारक हों।
कभी-कभी आपने देखा होगा कि कुछ ऐसा धन मिल जाता है जो अपने साथ और भी धन लेकर चला जाता है, कलह कारक हो जाता है। तो हमेशा हमें भगवती लक्ष्मी से यह कामना करनी चाहिए कि ऐसी लक्ष्मी का हमारे घर पदार्पण हो जो घर में वृद्धि कारक हो, रोग दोष से दूर करें, कलह झगड़ा लड़ाई से दूर करें, आपस में सद्भाव पैदा करें। यह अत्यंत ध्यान देने वाली बात है। भगवती महालक्ष्मी की कृपा पाने के लिए साफ सफाई सबसे ज़्यादा जरूरी है। धनतेरस से पहले घर की साफ सफाई अवश्य कर लें। पूजा स्थान पर बेदी बंदनवार मंडप आदि बनाकर तैयारी कर लें। धनतेरस को सायंकाल घर से बाहर चार बत्तियों वाले चार मुख वाले दीपक को यमराज के निमित्त जलाएं। दीपक जलाकर बोलें, ओम यमाय नमः, चतुर्मुख दीपम समर्पयामि। दीपक को ले जाकर बाहर रखें। दीपक के नीचे चावल या धान्य अवश्य रखें। भगवती लक्ष्मी गणेश की पूजा करें, दीपदान करें, श्री सूक्त, लक्ष्मी सूक्त, कनक धारा स्तोत्र आदि का पाठ करें अथवा सुनें। रात्रि जागरण का इस दिन बहुत ही महत्व है। रात्रि पर्यंत अखंड दीपक जलाकर भगवती महालक्ष्मी के मंत्र का जप, घी से हवन आदि किया जा सकता है। यम की पीड़ा से बचने के लिए, अकाल मृत्यु के शमन के लिए यम सूक्त का श्रवण करना चाहिए। इस तरह से धनत्रयोदशी के दिन आप बहुत सारे कार्यों को करके भगवती लक्ष्मी की कृपा, भगवान धन्वंतरी की कृपा तथा भगवान यमराज की कृपा भी पा सकते हैं। आशा है वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। प्रामाणिक व्रत पर्व त्योहार, ज्योतिष, वास्तु तथा ग्रह बाधा निवारण संबंधी जानकारियों के लिए बने रहें हमारे साथ। नमस्कार, जय विश्वनाथ।